भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval और चीन के विदेश मंत्री के बीच हुई वार्ता के बाद चीन अपनी सेना को पीछे हटाने पर सहमत हो गया है। इसके साथ साथ वे विवादित पेट्रोल पॉइंट चौदह, जिस पर चीन अपना दावा ठोकता हुआ दिख रहा था, उस पर भी अब चीन ढीला पड़ गया है। दोनों देशों के नियुक्त प्रतिनिधि शांति के लिए उत्सुक दिखे। विदेश मंत्रालय के एक बयान के अनुसार यह बातचीत खुली और विचारों के आदान प्रदान वाली रही। इसके बाद तो सोशल मीडिया पर उन्नीस सौ बासठ के चीन के एक अखबार की कटिंग फ्लोट करने लगी, जिसमें लिखा था कि दिल्ली की चेतावनी का असर से चीन की सेना पीछे हटी। बेशक यह बात देश के वामपंथियों को चुभ रही होगी, लेकिन भारत की वो राजनयिक, राजनीतिक व रणनीतिक सूझबूझ की इसमें बड़ी भूमिका रही, जिसने चीन को अपने घुटने मोड़ने पर मजबूर कर दिया। आइए नजर डालते हैं ऐसे ही कुछ कारको फैक्ट्स पर। पहला कदम था फौज की तैनाती। पहले जहां लद्दाख बॉर्डर इलाके में बीस हजार भारतीय सैनिक तैनात थे, वहां अब भारतीय फौज ने 40 से पैंतालीस हजार सैनिक तैनात कर दिए हैं, जिसे देखकर चीन के होश उड़ गए हैं। भारतीय एयरफोर्स ने लगातार फाइटर प्लेन्स को सीमा की निगरानी के लिए लगाया है, ताकि बॉर्डर इलाके पर नजर रखी जा सके। सामान व सैनिकों की आवाजाही तथा पोस्टों पर लड़ाकू विमानों को प्रयोग में लाने से चीनी सेना के मन में डर घर कर गया। मिग उनतीस विमान, अपाचे तथा चिनुक हेलीकॉप्टरों को सीमा पर देख चीन को समझ आ गया कि भारतीय सेना अब झुकने को राजी नहीं है। ऊपर से चीन की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए मल्टी रोल कॉम्बैट, मिराज 2000, सुखोई 30 तथा जैगुआर की तैनाती से भारतीय सेना ने जो सतर्कता दिखाई है, उससे चीन का जोश ठंडा हो गया है, जो जोश उसने पहली झड़प के दौरान दिखाया था। पीएम मोदी के लद्दाख दौरे के बाद चीन को ये आशा थी कि शायद पीएम यही समझने गए हैं कि अब बस शांति ही क्षेत्र की ज़रूरत है, लेकिन हुआ इसका बिल्कुल उल्टा। पीएम मोदी ने अपने भाषण के द्वारा बिना चीन का नाम लिए कड़े शब्दों में कहा कि ये भारत विस्तारवाद के लिए नहीं बल्कि विकासवाद के लिए खड़ा होता है। उन्होंने श्री कृष्ण की बांसुरी व सुदर्शन चक्र के उदाहरण से यह बात समझाई कि भारत वसुधैव कुटुंब के साथ साथ षट शात्याम समाचारित की पॉलिसी को बखूबी जानता है। इसके बाद आर्थिक मोर्चों पर भी भारत ने चीन को झटके पर झटके दिए। पहले भारत ने चीन के उनसठ चीनी ऐप्स को बैन कर दिया, फिर उसके बाद रेलवेज द्वारा चीनी कंपनियों को ठेके से बाहर करना। इन दोनों कदमों ने चीन को भारी नुकसान दिया। हाईवे प्रोजेक्ट से भी चाइनीज कंपनियों को बाहर करने की बात होने लगी। इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में कार्य करने वाली चीनी कंपनियों के बारे में बोलते हुए नितिन गडकरी बोले कि भविष्य में चिरस्थायी नियम प्रभावी किए जाएंगे। अकेले चीनी ऐप टिकटॉक से होने वाले नुकसान का अंदाजा करीबन 100 करोड़ बताया जा रहा है। इस प्रकार चीन को साम्राज्यवाद व आर्थिक मोर्चों पर मिली इस कड़ी हार से चीन मजबूर हो गया कि उसे अपने कदम पीछे करने पड़े। इसके बाद स्पष्ट है कि चीन का भारत को दबाने वाला यह दाव उस पर कितना भारी असर डालेगा। इसके परिणाम हमें निकट भविष्य में देखने को मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।